DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees online admission open visit DPS Ajmer dot in.
दूध एक ऐसी खाद्य वस्तु जो दुनिया के लगभग सभी देशों में उपलब्ध है और आज दूध से निर्मित न सिर्फ दही, घी और पनीर के अलावा कई और खाद्य पदार्थ दुनिया भर में मौजूद है। दूध और उससे बने उत्पाद की महत्ता के बारे में लोगों को जागरूक जागरूक करने के लिए हर साल एक जून विश्व एक जून को विश्व दूध दिवस मनाया जाता है। इस बार विश्व दूध दिवस यानी वर्ल्ड मिल्क डे की बीसवीं वर्षगांठ है। साल 2001 में पहला विश्व दुग्ध दिवस आयोजित किया गया था। इसमें दुनिया भर के कई देश हिस्सा लेते हैं और हर साल इसके आयोजन में संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है। लेकिन अधिकतर लोगों का सवाल है और जिज्ञासा होती है कि आखिरकार वर्ल्ड मिल्क डे के लिए एक जून ही क्यों चुना गया। दरअसल विश्व दूध दिवस पहली बार साल 2001 में संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन द्वारा स्थापित किया गया था। दुनिया भर के कई देश इसी तिथि के आसपास राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाते हैं और इसीलिए एक जून को विश्व दुग्ध दिवस के लिए चुन लिया गया। एफ ए ओ की आधिकारिक वेबसाइट के मुताबिक दुग्ध दिवस एक दिन दूध पर ध्यान देने के लिए और दूध और दुग्ध उद्योग से जुड़ी गतिविधियों को प्रचारित करने का अवसर प्रदान करता है। दूध को वैश्विक भोजन के रूप में मान्यता देते हुए कई देश एक जून को ही विश्व दुग्ध दिवस मनाते हैं। ए एफ ओ की रिपोर्ट के मुताबिक साल 2018 में बहत्तर देशों में पाँच सौ छियासी से अधिक कार्यक्रम आयोजित किए गए। विश्व दुग्ध दिवस दुग्ध उद्योग से जुड़ी गतिविधियों को सार्वजनिक करने में बेहतर और प्रभावी काम करता है। लेकिन आपको बता दें कि भारत में 26 नवंबर को दुग्ध दिवस मनाया जाता है। दुनिया भर में दूध के महत्व के बारे में आम लोगों के बीच विश्व दुग्ध दिवस एक असरदार क्रांति लाया। दूध शरीर के लिए जरूरी सभी पोषक तत्वों का एक बहुत अच्छा स्रोत है, जिसमें calcium, magnesium, zinc, phosphorus, iodine, iron, potassium, folates, vitamin A, vitamin D, vitamin B twelve, protein, fat आदि मौजूद होता है। ये बहुत ही ऊर्जायुक्त आहार होता है जो शरीर को तुरंत ऊर्जा देता है। इसमें उच्च गुणवत्ता के प्रोटीन समेत आवश्यक और गैर आवश्यक अमीनो एसिड और फैटी एसिड मौजूद होता है। दूध की महत्ता लोगों को समझाने के लिए विश्व दुग्ध दिवस उत्सव बड़ी जनसंख्या पर असर डालता है। डॉक्टर और वैज्ञानिक के मुताबिक दूध हमारे लिए बेहद ज़रूरी है, लेकिन ऐसा क्यों है ये भी जान लीजिए। दरअसल दूध का हर किसी के दैनिक जीवन में खास महत्व है और ये प्रोटीन और पोषक तत्वों से भरा हुआ है जो जीवन के सभी चरणों में विकास के लिए आवश्यक है। हर व्यक्ति के लिए दिन में कम से कम एक वक्त दूध जरूरी बताया गया है। इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से लोगों को इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए सलाह दी जा रही है और ये एक सिद्ध तथ्य है कि प्रतिदिन एक गिलास दूध पीने से हमारी प्रतिरक्षा यानी कि इम्यूनिटी में सुधार होता है और ये बीमारियों को दूर भी रखता है। इसके अलावा दूध में अगर हल्दी डालकर पिया जाए तो शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है। विदेशों में हल्दी वाला दूध गोल्डन मिल्क के नाम से बहुत प्रचलित है। गौरतलब है कि सादा दूध नहीं पीने के बदले आप दही, पनीर, मक्खन, आइसक्रीम, पनीर या फ्लेवर्ड मिल्क के तौर पर अन्य तरीके से भी इसको अपने आहार में शामिल कर सकते हैं। वहीं अगर भारत में दुग्ध दिवस की बात करें तो 2014 में नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड और इंडियन डेयरी एसोसिएशन और इसके साथ में 22 राज्य के जो दुग्ध संघ हैं उनको मिलाकर 26 नवंबर को दूध उत्पादन में भारत को आत्मनिर्भर बनाने वाले डॉक्टर वर्गीज कुरियन का जन्मदिन मनाने का फैसला किया गया और पहला राष्ट्रीय दुग्ध दिवस 26 नवंबर 2014 को भारत में मनाया गया और तब से हर साल 26 नवंबर को भारत में दुग्ध दिवस मनाया जाता है। कभी दूध की कमी से जूझने वाले देश को दुनिया का सबसे ज़्यादा दूध उत्पादन करने वाला देश बनाने में डॉक्टर वर्गीज कुरियन ने अहम भूमिका निभाई थी। साल 1970 में भारत में ऑपरेशन फ्लड नाम से एक अभियान चलाया गया था जो कि आगे चलकर श्वेत क्रांति के रूप में जाना गया और वर्गीज कुरियन इस क्रांति के जनक थे। वहीं अगर हम भारत में दूध के उत्पादन की बात करें तो भारत को दुनिया में सबसे बड़े दूध उत्पादक के रूप में जाना जाता है, खासकर भैंस के दूध का। भारतीय बाजार में दूध की अन्य किस्मों जैसे कि गाय का दूध, बकरी का दूध, ऊँट का दूध भी उपलब्ध है, जिसका हर दिन भारी मात्रा में सेवन किया जाता है। अगर वित्तीय वर्ष 2020-21 में बात करें हम तो भारत सरकार ने वर्ष 25 तक दुग्ध प्रसंस्करण क्षमता को तिरपन दशमलव पाँच मिलियन मीट्रिक टन से बढ़ाकर 108 मिलियन करने की सुविधा प्रदान की है। भारत में दूध उत्पादन पिछले पाँच वर्षों के दौरान 6.4% बढ़ा है और 14-15 में एक सौ छियालीस पॉइंट थ्री, तीन मिलियन मीट्रिक टन से बढ़कर एक सौ सत्तासी पॉइंट सात मिलियन मीट्रिक टन हो गया है। वहीं अगर कोरोना वायरस में हम बात करें तो इसकी वजह से लॉकडाउन जो लगा है उसमें दूध की सप्लाई भी काफ़ी प्रभावित हुई है। अमेरिका और यूरोप के कुछ हिस्सों में कई टन दूध को फेंकना पड़ा है। गौरतलब है कि भारत में विशाल सहकारी नेटवर्क और लाखों डेयरी किसानों ने लॉकडाउन के दौरान भी पूरे देश में दूध की कमी नहीं होने दी और दूध की खपत होती रही। सरस, मदर डेयरी, अमूल, नंदिनी, पराग और कई अन्य समितियां हैं जिन्होंने किसानों से अधिशेष दूध खरीदने के लिए अतिरिक्त मील की दूरी का सफर तय किया।